Uttarakhand में Pushkar Singh Dhami की सरकार ने यूनिफॉर्म सिविल कोड के फाइनल ड्राफ्ट को हरी झंडी दिखा दी है। कल इसे विधानसभा में पेश किया जाएगा। आज से Uttarakhand विधानसभा के सत्र की शुरुआत हो चुकी है। ये सत्र खास तौर पर UCC को कानून बनाए जाने के लिए बुलाया गया है। ड्राफ्ट को सदन के पटल पर पेश करने से पहले कैबिनेट की मंजूरी जरूरी थी। ड्राफ्ट कमेटी ने बहुविवाह से लेकर बाल विवाह पर प्रतिबंध तक का प्रावधान रखा है और इसके साथ ही अवैध संबंध से होने वाली संतान को भी संपत्ति में बराबरी का हक देने की सिफारिश है। लेकिन इस ड्राफ्ट को लेकर कुछ लोगों के मन में सवाल हैं, आशंकाएं हैं। आज हम इसी मसले पर अपने खास मेहमानों के साथ बातचीत करेंगे, साथ ही साथ समझने की कोशिश करेंगे कि इस बिल के पास होने के बाद Uttarakhand में क्या कुछ बदलाव आएगा और क्या Uttarakhand का ये बिल आगे देश को भी राह दिखाएगा। इन सारे सवालों पर आगे चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको दिखाते हैं अपनी खास रिपोर्ट।
Uttarakhand में जिस बिल पर सभी की नजरें हैं, उस UCC बिल को Uttarakhand की पुष्कर कैबिनेट ने ग्रीन सिग्नल दिखा दिया है। अब छह फरवरी यानी कल इसे विधानसभा में पेश किया जाएगा। पुष्कर धामी सरकार इस बिल को लेकर खासा उत्साहित है। उसका कहना है कि यह कदम देश के लिए मील का पत्थर साबित होगा, क्योंकि छोटा सा Uttarakhand देश के लिए नजीर पेश करने जा रहा है।
एक ही बात कहना चाहता हूं कि माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में और हमारे मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में Uttarakhand राज्य छोटा राज्य और बड़ा काम करने जा रहा है और पूरा देश आ, मुझे लगता है कि इस जो काम होने जा रहा है Uttarakhand में उसका एक पूरे प्रदेश में एक नज़ीर बनेगी और मैं कह सकता हूं कि एक बड़ा काम।
सरकार बनने के साथ ही Uttarakhand सरकार UCC बिल को लेकर एक्शन मोड में नजर आ रही है। महज दो साल से भी कम वक्त में राज्य सरकार ने समान नागरिकता संहिता के कानून का ड्राफ्ट तैयार कराया। दो फरवरी को वो मसौदा सरकार को सौंपा गया। चार फरवरी को कैबिनेट से मंजूरी मिली और अब छह फरवरी को विधेयक Uttarakhand विधानसभा में पेश होने वाला है।
मंत्रिमंडल की बैठक में हमने आगामी विधानसभा सत्र में UCC को, समान नागरिक संहिता को विधेयक के रूप में लाने का प्रस्ताव सर्वसम्मति से मंत्रिमंडल में पारित हो गया है। आगामी सत्र में हम इसको सत्र में रखेंगे और विधेयक बनाने की दिशा में आगे बढ़ेंगे।
इस बिल को लेकर केवल Uttarakhand ही नहीं बल्कि देश भर में बहस तेज हो गई है। पूछा जा रहा है कि बिल के भीतर आखिर है क्या? क्या इसमें सभी धर्मों और तबकों की राय को शामिल किया गया है? हालांकि बिल के ऊपर समानता द्वारा समरसता की बात लिखकर एक बड़ा संदेश देने की भी कोशिश की गई है।
बाबा साहेब के विचारों के साथ मसौदा तीन खंडों में है। पहले में कमेटी की रिपोर्ट, दूसरे में कानून के प्रावधान और तीसरे खंड में लोगों को शामिल किया गया है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक जो बातें ड्राफ्ट में हैं उनके मुताबिक लड़कियों के विवाह की उम्र अठारह साल और लड़कों की इक्कीस साल होगी। विवाह का अनिवार्य रजिस्ट्रेशन होगा। पति पत्नी दोनों को तलाक के समान कारण और आधार उपलब्ध होंगे। एक पत्नी के जीवित रहते दूसरी शादी नहीं हो सकेगी, यानी बहु विवाह पर रोक लगेगी। उत्तराधिकार में लड़कियों को भी लड़कों के बराबर अधिकार होगा और लिव इन रिलेशनशिप का डिक्लेरेशन आवश्यक होगा। Uttarakhand में इस विधेयक के अमली जामा पहनाने की खबर के बाद देश के दूसरे बीजेपी शासित राज्यों में भी इसी तर्ज पर UCC कानून लाए जाने की अटकलें तेज हो गई हैं। बीजेपी शासित राज्यों ने इस बिल का स्वागत किया है। हालांकि केंद्र सरकार का कहना है कि पूरे देश में इसे लागू करने के लिए विधि आयोग इस पर तेजी से काम कर रहा है।
लॉ कमीशन ऑफ इंडिया के पास विचाराधीन है, वो कंसल्टेशन प्रोसेस में चल रहे हैं। राज्यों के पास भी एक इसको ठीक करने का या इसको सुधारने का एक विषय रहता है, जिसमें गोवा ने UCC पे पहले से ही अपना काम कर रखा है। Uttarakhand सरकार जो है, आप देख ही रहे हैं कि कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया Uttarakhand सरकार ने, वो भी इस दिशा में सत्रह सहित आज ही इस दिशा में काम चल रहा है।
Uttarakhand सरकार ने तेजी से UCC पर अपने कदम बढ़ा दिए हैं। हालांकि इसे लेकर मुस्लिम समुदाय थोड़ा आशंकित नजर आ रहा है। उनका आरोप है कि इस बिल को लेकर उनसे कोई सलाह मशविरा नहीं किया गया है। लेकिन Uttarakhand सरकार का कहना है कि समाज की बेहतरी के लिए ही उनका ये बिल आ रहा है और दावा ये भी है कि Uttarakhand के UCC का असर आने वाले वक्त में दूर तलक दिखाई देगा। दिल्ली से पीयूष मिश्रा और देहरादून से अंकित शर्मा के साथ bureau report, good news today.
और इस पूरे मामले पर अलग अलग तबकों का क्या सोचना और उनकी यूनिफॉर्म सिविल कोड पर क्या दलील है, वो भी हम आपको सुनवाते हैं।
आज की मंत्रिमंडल की बैठक में हमने आगामी विधानसभा सत्र में UCC को, समान नागरिक संहिता को विधेयक के रूप में लाने का प्रस्ताव सर्वसम्मति से आज मंत्रिमंडल में पारित हो गया है। आगामी सत्र में हम इसको सत्र में रखेंगे और विधेयक बनाने की दिशा में आगे बढ़ेंगे।
UCC वैसे तो मुझे लगता है पूरे देश में आना चाहिए, लेकिन मैं सौभाग्यशाली हूं कि सबसे पहले हमारा राज्य समान नागरिक संहिता और आ, समान कानून देश में, जनसंख्या नियंत्रण, समान नागरिक संहिता जो देश में समान रूप से आनी चाहिए वो सबसे पहले Uttarakhand में आ रही है। हवा है वो Uttarakhand से बहनी चाहिए, Uttarakhand से बहनी चाहिए और यह संदेश पूरे देश में जाने वाला है और मुझे लगता है बहुत कम समय में यह देश में लागू होने वाला है।
संविधान निर्माता चाहते थे सबके लिए कानून हो। भारत की संस्कृति भी हमेशा महिला पुरुष के बीच में भेदभाव का विरोध करती है। हमारे देश में तो नारी तू नारायणी की संकल्पना है, यत्र नारस्तु पूज्यते रमन्ते तत्र देवता। दुर्भाग्यवश भारत में आज भी बहुत सारी मुगल कालीन कुरीतियां जारी हैं। जो भारत में कुरीतियां आई उनके खिलाफ कानून बना, छुआछूत की कुरीति आई उसके खिलाफ कानून बना, सती प्रथा कुरीति आई कानून बना। लेकिन जो मुगल कालीन कुरीतियां आई, तलाके बिद्दत, तलाके हसन, तलाके एहसन, तलाके बाइन, तलाके किनाया, उनके खिलाफ कानून नहीं बना। जब Uttarakhand सिविल कोड बन जाएगा तो Uttarakhand में इन कुरीतियों के लिए कोई स्थान नहीं होगा, इन कुरीतियों को अपराध घोषित कर दिया जाएगा।
ऐसी UCC का क्या फायदा कि Uttarakhand में लग रहा है, हिमाचल में नहीं होगा, हमारे लगे हुए उत्तर प्रदेश में नहीं होगा, दिल्ली और हरियाणा में नहीं होगा। कैसा UCC है? और चिंता इस बात की है कि जो अधिकार हमारे संविधान में ओबीसी के लिए है, एससी के लिए है, एसटी के लिए है, उन अधिकारों में इसका कितना अतिक्रमण होना, ये चिंता का हमारा और आपका विषय है। क्योंकि
देखिए, अभी इसका मसौदा आने दीजिए, क्या है क्या नहीं है। लेकिन कोई भी वो कानून जो कुरान पाक ने मुसलमानों को हिदायत दी है, जिससे और किसी का कोई नुकसान नहीं हो रहा है, उसके खिलाफ का कोई कानून बनता है तो हम उसे मानने को तैयार नहीं हैं। हम नहीं मान सकते। हमारा हमारा जो कुरान पाक ने हमें हिदायत दी है, चाहे लड़कियों को हम पिछले साढ़े चौदह सौ साल से पैतृक संपत्ति में हिस्सा दे रहे हैं, वो कितना दे रहे हैं वो अलग बात है। वो कुरान में वो हिदायत उस वक्त दी गई थी कि लड़की को इतना हिस्सा है और लड़के का इतना हिस्सा दिया जाएगा।
एक प्रदेश एक कानून, यही तो है यूनिफॉर्म सिविल कोड का मतलब। अब जब उसमें ट्राइबल्स को छोड़ दिया गया है, जाति जनजाति अनुसूचित जाति को इसमें अलहदा किया गया, सूत्रों से और खबरों के जरिए से हमें मालूम हुआ कि इसमें तलाक, हलाला, निकाह, वरासत, यानी मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को खास तौर पर इसमें टारगेट किया गया है। अगर ये कुरान के खिलाफ या इस तरह के बेईमानी की तरफ हमने जाता हुआ देखा तो हम इसका विरोध करेंगे।
कि ये अपनी रिलीजियस बुक्स के आगे किसी कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं मानने वाले हैं। मैं आपको यहाँ बताता चलूँ, सिविल लॉज पूरी कंट्री में एक है। अगर किसी मुस्लिम के साथ कोई अन्याय होता है तो वो कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाता है, ना कि काजी शरीयत या दारुल क़ज़ा के पास जाता है।